Hello students, I am Gunjan Tandon. Welcome to my channel GunjanGurukul. Student, इस वीडियो में, इस सेशन में हम स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन की केमिस्ट्री का chapter 2 Is Matter Around Us Pure. इससे प्रीवियस वीडियोस में हमने चैप्टर 1 को बहुत डिटेल में स्टडी किया था, जिसमें हमने पढ़ा था everything about the matter, matter की फिजिकल प्रॉपर्टीज, मैटर की 3 डिफरेंट स्टेट, मैटर का एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अपनी, यानी लिक्विड सॉलिड, लिक्विड से solid, solid to gas and again उनका अपने ही स्टेट्स में इंटर कन्वर्जन हमने देखा था, राइट। उस वीडियो के, उस चैप्टर के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर 2 केमिस्ट्री का, क्लास 9 का, Is Matter Around Us Pure. देखते हैं आपकी NCERT की बुक में क्या दिया हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें मैंने प्रिपेयर करी हैं। हाउ डू वी जज वेदर मिल्क, ghee, butter, salt, spices, mineral water और juice that we buy from the market are pure. जो कुछ भी चीज़ें है ना, हमने क्या कहता है, मैटर क्या है भाई, whatever is present around us, है ना, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे सॉलिड हो, चाहे गैस हो, जो भी हम खाते पीते हैं, हमारा पेन स्टैंड, हमारी टेबल, हमारी books, these all are made up of matter, है ना। तो अब बात करते हैं यहाँ पे मिल्क, घी, बटर, यानी हमारे जो फूड आइटम्स हैं, जो भी हम परचेज करते हैं, हम कैसे उसकी प्योरिटी का पता लगाएंगे, कैसे हम कह सकते हैं कि ये pure है। अभी देखिए सॉल्ट के इस पर भी लिखा हुआ है कि pure है, pure घी, pure मिल्क, हम जिस पर भी लिखा होता है कि 100% pure है, बिल्कुल शुद्ध है, हम वो आइटम, फूड आइटम जो है वहाँ मॉल से या सुपरमार्केट से ले आते हैं, राइट। अब आजकल एक नया टर्म आ गया है ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक आइटम्स, ऑर्गेनिक दाल, ऑर्गेनिक घी, मतलब मीन्स प्योरिटी के चक्कर में हम जो है हाई कॉस्ट दे कर भी जो है उसको परचेज कर रहे हैं। क्यों कहा जाता है कि जितना pure खाओगे उतनी आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी, राइट। तो यहाँ पर ये बात हो रही है कि प्योरिटी का पता हम कैसे लगाएंगे, कैसे कह सकते हैं कि ये सारे जो आइटम्स हैं, ये जो हम खा रहे हैं आजकल, जो हम ले रहे हैं, वो pure है। इवन हमारे अराउंड अस, हमारे एयर है, एटमॉस्फेयर, उसमें ऑक्सीजन, वो भी हमें आजकल कहते हैं ना pure नहीं है, सब जगह कुछ ना कुछ एडल्टीरेशन है। ये वर्ड अभी आप देखोगे यहाँ पर आया है एडल्टीरेशन। एडल्टीरेशन मीन्स मिलावट, है ना, यानी मिलावट। क्लियर। तो अब देख लेते हैं कि भाई कैसे प्योरिटी, हम, हम प्योरिटी कुछ और कह रहे हैं, लेकिन हमारे साइंटिस्ट है ना, जो हमारे, अम, केमिस्ट हैं, हमारे ना, जो हमारे बायोलॉजिस्ट हैं, केमि-, जो हमारे केमिस्ट हैं, उनका क्या कहना है कि भाई प्योरिटी क्या होती है, right. Have you ever notice the word pure written in the packs of these consumable. भाई हमने देखा है कि pure लिखा है, अभी बताया हमने, pure देखकर हम चीज़ें जो है फूड आइटम्स परचेज कर लेते हैं। For common.
person, pure means having no adulteration. Means हमारे हिसाब से प्योरिटी क्या है, फलाना चीज़ जो है वो ऑर्गेनिक है, pure है, कोई मिलावट नहीं है। अगर अरहर की दाल है तो कम्प्लीटली उसमें सिर्फ अरहर की दाल होगी, अदर दालों का उसमें एडल्टीरेशन नहीं होगा, मिलावट नहीं होगी। घी है तो हम सिर्फ देखते हैं कि फलाना कंपनी का है, pure लिखा है, तो that means हमें यही लेना चाहिए, right. But for a scientist, है ना, यानी जो हमारे केमिस्ट हैं, all these things are actually mixtures of different substances and hence not pure. लेकिन भाई हमारे साइंटिस्ट कहते हैं ये जितने भी चीज़ें हैं, है ना, ये डिफरेंट सब्सटेंसेस का मिक्सचर है, है ना, मिक्सचर है तो that means thing is not pure, substances are not pure, है ना। अब उन्होंने कैसे इस चीज़ को प्रूव किया? For example, milk is actually a mixture of water, fat, proteins etcetera. Actually जो मिल्क है वो किन चीज़ों का मिक्सचर है? वाटर, फैट, प्रोटीन्स और चीज़ों से मिलकर बना हुआ है। इसमें भाई एंजाइम्स भी होंगे, है ना। तो ये सारी चीज़ें, यानी मिल्क को हम एक pure सब्सटेंस नहीं कह सकते, ये डिफरेंट चीज़ों का मिक्सचर है। वो कौन सी चीज़ें हैं? Water, fat, proteins etcetera. When a scientist says that something is pure, अगर साइंटिस्ट के नज़रों में, साइंटिस्ट के ओपिनियन में कोई चीज़ pure है, वो क्या है? It means that all the constituent particles of that substances are the same in their chemical nature. यानी कोई भी सब्सटेंस pure तब है जब उसमें अगर वो मिक्सचर भी है लेकिन जो उसके वो डिफरेंट पार्टिकल से भी मिलकर बना है तो वो सारे जो उसके पार्टिकल्स हैं वो सेम केमिकल नेचर के हों, राइट, उन सबकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम हो। क्लियर? तो साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग pure सब्सटेंस क्या है? All the constituent particles of that substances are the same in their chemical nature. A pure substance consist of single type of particles, यानी pure सब्सटेंस वो है जो एक ही तरह के पार्टिकल से मिलकर बना हो, राइट। यानी जो एक ही, जो वो पार्टिकल जिसकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम हो, या फिर अदर वर्ड्स में हम कह सकते हैं a substance is a pure single form of matter, यानी मैटर की सिर्फ एक ही स्टेट से बना हुआ है ना, जो सब्सटेंस है वही pure होगा, आइदर वो लिक्विड हो, वो सॉलिड हो या फिर गैसियस फॉर्म में हो। क्लियर? तो यहाँ पर हमने देखा प्योरिटी हमारी ओपिनियन में क्या है, हम किस तरह से प्योरिटी को चेक करते हैं, और हमारे साइंटिस्ट क्या कहते हैं कि pure तो मिल्क भी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलकर बना है, different particles, water, fat, protein etcetera. उनके according constituent particles of that substance are the same in their chemical nature, यानी किसी सब्सटेंस में वो जितने भी पार्टिकल्स अगर मिलकर भी बना है वो सब की chemical property, chemical nature same होना चाहिए, means single type of particle से मिलकर बना होना चाहिए, means pure single form of matter is a pure substance. Clear? तो यहाँ पर हमने देख लिया pure substance क्या होता है। टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेस देख लीजिए, इससे आपको ये जो एक फ्लो चार्ट के फॉर्म में ये ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। What is matter हमें पता है, ये liquid, solid and gaseous form में होते हैं, राइट। मैटर को उनके प्योरिटी इम्प्योरिटी के बेसिस पर जो है हमने बांटा है pure substances and impure substances. Pure substances की हम बात करें means made up of only single kind of particle, है ना, having the same chemical nature, same chemical properties. तो pure सब्सटेंसेस को यहाँ पे दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, one is element and other is compound, है ना। अब एलिमेंट्स में हमारे हाइड्रोजन, कार्बन, आयरन, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, राइट। इसके एग्जाम्पल क्या है हमारे, हाइड्रोजन, कार्बन, आयरन। कंपाउंड्स हो गए हमारा वाटर है, अमोनिया है, राइट। एलिमेंट्स को फर्दर जो है फोर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, metals, non metals, metalloids and noble gases, right. Metals हो गए हमारे सिल्वर है, गोल्ड है, कॉपर है, राइट। नॉन मेटल्स हो गए हमारे sulphur, metalloids, arsenic and noble gas हमारी सबसे अच्छा एग्जाम्पल है हीलियम, राइट। हीलियम हो गई हमारी नोबल गैसेस। तो मैटर को जो है प्योरिटी और इम्प्योरिटी के बेसिस पर हमने pure सब्सटेंस और इम्प्योर सब्सटेंस में डिवाइड किया। Pure substance means made up of only one kind of particle. फिर फर्दर हमने उसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, क्लासीफाई किया है, एलिमेंट्स इन कंपाउंड। एलिमेंट्स हो गए हमारे hydrogen, carbon and iron. And then elements को फर्दर फोर कैटेगरीज में क्लासीफाई किया है, metals, non metals, metalloids and noble gases. जिनमें मेटल्स हो गए हमारे सिल्वर है, कॉपर है, गोल्ड है, नॉन मेटल सिल्वर, मेटलॉइड्स के example arsenic and noble gases का हीलियम ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इस, इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइए, मैंने स्टार मार्क किया है, it's very important. Impure substance की बात करें means mixture, mixture of something, है ना। अब वो मिक्सचर सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है, यानी होमोजीनियस भी हो सकता है एंड हेट्रोजीनियस भी हो सकता है, राइट। होमोजीनियस मिक्सचर के एग्जांपल यहाँ पे दिए salt solution, alcohol and water, and heterogeneous mixture soil और वुड। ये सारी चीज़ें अभी हम डिटेल स्टडी इसी चैप्टर में करने वाले हैं, क्लियर। तो यहाँ पर ये फ्लो चार्ट के फॉर्म में आपने टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेस देख लिए, क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं, बात शुरू करते हैं सबसे पहले यहाँ पर इम्प्योर सब्सटेंस। इम्प्योर सब्सटेंस यानी mixtures of different constituent, different particles, right. अब मिक्सचर होता क्या है इसको पढ़ लेते हैं भाई, राइट। मिक्सचर के बारे में सबसे पहले देखते हैं। Mixtures are constituted by more than one kind of pure form of matter, यानी मिक्सचर जो है किस चीज से बना है, मैटर की ही pure फॉर्म्स, मैटर की ही one kind of pure form of matter, है ना। किसी भी मैटर की एक जो pure काइंड है सिर्फ उससे मिलकर जो है मिक्सचर बना होता है, राइट। अब समझते हैं इसको कैसे। We know that dissolved sodium chloride can be separated from water by the physical process और इवेपोरेशन। यानी हमें पता है सोडियम क्लोराइड हमारा किस चीज़ का सोल्यूशन है, किस चीज़ का मिक्सचर है, सोडियम एंड क्लोराइड, दोनों ही अपने अपनी pure फॉर्म है, ठीक है, सोडियम भी एंड क्लोरीन भी, राइट। अब हमने सोडियम और क्लोरीन को जब हम वाटर में मिक्स करते हैं तो फिजिकल प्रोसेस ऑफ इवोपोरेशन के में जब हम उसको डिसॉल्व करते हैं तो ये सेपरेट हो सकती है इवोपोरेशन, यानी पानी उड़ जाएगा, सोडियम क्लोराइड रह जाएगा। But sodium and chloride is itself a pure substance and can not be separated by physical process. लेकिन हम सोडियम और क्लोराइड, है ना, सोडियम और क्लोरीन दोनों को जब हम चाहें तो हम फिजिकल प्रोसेस मतलब मीन्स उसको हाथ से अलग कर लें या उसको स-, मतलब सीव के थ्रू अगर हम उसे अलग-अलग करना चाहें दोनों को तो हम नहीं कर सकते। केमिकली हम कर सकते हैं but it is not possible by physical process into its chemical constituents. हम चाहें तो हम सोडियम क्लोरीन, सोडियम क्लोराइड को सोडियम और क्लोरीन में ब्रेक नहीं कर सकते by physical process, right. Similarly sugar is a substance. Sugar एक किस तरह, शुगर जो कौन किस टाइप का सब्सटेंस है, which contains only one kind of pure matter and its composition is same throughout, right. लेकिन शुगर जो है वो क्या है, ऐसा सब्सटेंस है जो only one kind of pure matter से मिलकर बना है। भाई सॉलिड है तो वो सॉलिड के ही फॉर्म में है और उसका कॉम्पोजिशन किसी भी चीज़ में आप मिला दीजिए थ्रू आउट सेम ही रहता है। क्लियर। तो मिक्सचर हमने देखा, मिक्सचर क्या होता है, more than one kind of pure form of matter. ये हो गई भी मिक्सचर की डेफिनेशन, राइट, जिसमें हम सोडियम एंड, uh, सोडियम क्लोराइड की बात करें, जब उसे पानी में डिसॉल्व करते हैं तो हम उसे फिजिकली, फिजिकल प्रोसेस के थ्रू जो है उसे सेपरेट सोडियम और क्लोरीन को नहीं कर सकते, both are itself a pure substance, right. लेकिन शुगर जो है which contains only one kind of pure matter, तो और जिसका कॉम्पोजिशन भी सेम रहता है थ्रू आउट। तो यहाँ पे दो तरह के हमने एग्जाम्पल देखे, सोडियम क्लोराइड और शुगर का। Soft drink are not single, uh, pure substances. सबको पता है सॉफ्ट ड्रिंक और सॉइल जो है ये सिंगल pure सब्सटेंसेस नहीं है, मिक्सचर ऑफ pure सब्सटेंसेस हैं, है ना, जिसमें कार-, सॉफ्ट ड्रिंक हमें पता है भाई पेप्सी है, कोला है, सब एरेटेड ड्रिंक है, इनमें कार्बन डाइऑक्साइड मिक्स है, ठीक है, वाटर है और जो है इसमें आर्टिफिशियल शुगर ना स्वीटनर्स मिक्स होते हैं। तो right, soft drink, soil, these are not a single pure substances. Whatever the source of pure substance may be, always have same characteristic properties. यानी जो pure सब्सटेंस कोई भी हो लेकिन they have their same chemical property, same characteristic उनकी होनी चाहिए, तभी वो pure सब्सटेंस कहलाएँगे, right. So we can say that mixture contains more than one pure substance. तो मिक्सचर जो है वो एक या एक से ज़्यादा सब-, pure सब्सटेंसेस का मिक्सचर होता है, राइट। वन और टू pure सब्सटेंसेस का से मिलकर जो भी बना होता है वो हमारा क्या होता है, वो मिक्सचर कहलाता है, राइट। तो यहाँ पर हमने मिक्सचर की डेफिनेशन देख ली, एग्जाम्पल देख लिया कि भाई sodium chlorine, sodium chloride and sugar, ये वो सब्सटेंस हैं जिनका one kind of pure matter से दोनों ही मतलब pure सब्सटेंसेस हैं। सॉफ्ट ड्रिंक और soil they are not pure substances, क्यों? क्योंकि इसमें डिफरेंट टाइप के सब्सटेंसेस मिक्स हैं। Then we will talk about types of mixture, right. जब हमने, अ, मिक्सचर की बात करी थी तो मिक्सचर को हमने देखा था यहाँ पे दो तरह के होते हैं, हेट्रोजीनियस एंड होमोजीनियस, ठीक है। अभी इसको हम समझेंगे। पहले हम एक्टिविटी यहाँ पे देखते हैं कि भाई एक्टिविटी के थ्रू यहाँ पे क्या एक्सप्लेन किया गया है आपकी NCERT में, right. Depending upon the nature of components that form a mixture we can have different types of mixture. Different types of a mixture हम देख लेते हैं कौन कौन से हैं हमारे। Let us divide the class into groups A, B, C and D. Class को फोर ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया। ग्रुप ए को क्या दे दिया, एक बीकर जिसमें 50 M L water and one spatula of copper sulphate, ठीक है। एक ग्रुप को दे दिया जो ए वाला था उसको 50 एम एल बीकर में, सॉरी एक बीकर में 50 एम एल वाटर और वन स्पैचुला यानी वन स्पून कॉपर सल्फेट दे दिया। जो ग्रुप बी था उसको भी 50 एम एल वाटर दे दिया, लेकिन उसको कॉपर सल्फेट की हमने क्या क्वांटिटी दी, टू स्पैचुला यानी टू स्पून दे दी। फिर ग्रुप सी एंड डी को हमने देखा different amount of copper sulphate plus potassium permanganate, है ना, पोटेशियम परमैंगनेट दे दिया। And mix, uh, the given components to form a mixture, और उनको उस के लिए उसका मिक्सचर बनाने को कहा गया। एंड हमने क्या ऑब्जर्वेशन देखा यहाँ पे देखते हैं फर्दर एक्टिविटी में, ग्रुप्स ए एंड बी, जो ग्रुप ए एंड बी थे जिनको 50 एम एल वाटर और कॉपर सल्फेट की डिफरेंट क्वांटिटी दी थी, एक को दिया था वन स्पैचुला एंड अदर को दिया था टू स्पैचुला, उनका है they has a uniform composition throughout, यानी उनका मिक्सचर जो, मिक्सचर जो था वो बिल्कुल यूनिफॉर्म था, बिल्कुल ऐसे, है ना, कोई भी पार्टिकल जो है, कोई भी दोनों में से वाटर और उस कॉपर सल्फेट को हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते थे। Such mixtures are called homogeneous mixture, है ना, ऐसे मिक्सचर्स को क्या कहते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर, जिसको जो है आप अलग-अलग नहीं पहचान सकते, है ना, होमोजीनियस मिक्सचर, राइट। यहाँ पे देख लेते हैं, ये, ये इसकी डेफिनेशन दी हुई है, होमोजीनियस मिक्सचर, ठीक है, यानी सेम यूनिफॉर्म एक मतलब डिफरेंट लेयर्स नहीं थी, है ना। कॉपर सल्फेट मिलाया तो वो सोल्यूशन जो था वो बिल्कुल कॉपर सल्फेट जाकर पानी में, उस वाटर में बिल्कुल एब्जॉर्ब मतलब मिक्स हो गया अच्छी तरह से। Some other example of mixtures are, जो होमोजीनियस मिक्सचर की हम बात करें तो वो है salt dissolved in water, sugar dissolved in water. अगर हम नमक को पानी में मिक्स करते हैं तो भी होमोजीनियस मिक्सचर ब-, बनता है। हम उसके बाद जो है मिक्सचर बनाने के बाद नमक को और पानी को अलग-अलग नहीं पहचान सकते। Same is the case with the sugar, जब हम शुगर को डिजॉल्व करते हैं वाटर में तो भी जो है होमोजीनियस मिक्सचर बनता है, right. Compare the colour of solutions of two groups, भाई अगर हम उनके कलर को कंपेयर करें ए और बी के तो दोनों की कलर की इंटेंसिटी में डिफरेंट होगा भाई, एक थोड़ा डार्क कलर का होगा, एक राइट कलर, लाइट कलर का, बिकॉज जो बी वाला ग्रुप था, बी ग्रुप था, उसको हमने कॉपर सल्फेट का ज़्यादा अमाउंट दिया था, right. This shows that homogeneous mixture can have a variable composition, composition different हो सकता है, right. Then group C and D have obtained mixtures which contain physically distinct parts and have non-uniform composition. क्यों? क्योंकि उनको हमने कॉपर सल्फेट के साथ क्या दिया था, यहाँ पे पोटेशियम परमैंगनेट भी दिया था, है ना। पोटेशियम परमैंगनेट देने से क्या हुआ, उनके पास नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन का सोल्यूशन बना। Such mixtures are called heterogeneous mixture, है ना। ऐसे मिक्सचर को हम क्या कहते हैं, heterogeneous mixture. Mixtures of sodium chloride, iron fillings, salt and sulphur, oil and water are example of heterogeneous mixture. यानी सोडियम क्लोराइड और आयरन फिलिंग को, फिलिंग को जब हम मिक्स करेंगे तो हम इजीली देखेंगे नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन, एक लेयर अलग-अलग बन जाएगी। उसका बेस्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं जब हम ऑयल और वाटर को मिक्स करते हैं, पेट्रोल या वाटर को मिक्स करते हैं, तो एक डिफरेंट लेयर ऑयल के ऊपर बन जाती है और पानी नीचे हो जाता है ना। ईजिली हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं दोनों को, ऑयल को भी और वाटर को, यानी ये कैसा मिक्सचर हो गया, heterogeneous mixture. Clear. Then next देख लेते हैं नेक्स्ट स्लाइड में solution. What is solution? Solution की जब हम बात करते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि मिक्सचर की, यानी होमोजीनियस मिक्सचर और हेट्रोजीनियस मिक्सचर अभी हमने अभी डिस्कस करा था, तो उसी से ही आगे हम बढ़ते हैं। सॉल्यूशन किसको कहते हैं? A solution is a homogeneous mixture of two और मोर सब्सटेंसेस। ये हमें पता है होमोजीनियस मिक्सचर मीन्स जो मिसिबल हो, जो यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन हो जिसका, चाहे वो दो सब्सटेंसेस से मिलके बना हो या मोर देन टू सब्सटेंसेस से। You come across various types of solutions in your daily life. हम डे टू डे लाइफ में इसके बहुत अच्छे एग्जाम्पल देखते हैं, like lemonade, soda water etcetera, all are example of solution. Lemonade क्या होता है, हमने लेमन को वाटर में स्क्वीज किया, मिक्स कर दिया, है ना। We can not separate the lemon from the water, है ना। एक यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन वाला लेमनेड एक ड्रिंक बन के तैयार हो जाता है। Same with the soda water, same with the salt and water, sugar and water, right, are all examples of solution. Usually we think of solution as a liquid that contain either a solid, liquid or gas dissolved in it. भाई हम सॉल्यूशन किसको कह सकते हैं, जब किसी लिक्विड में कोई सॉलिड, लिक्विड या गैस डिसॉल्व कर दिया जाए। But we can also have solid solutions and gaseous solutions, है ना। अभी तक हमने लिक्विड में देखा था, है ना, लिक्विड में जब हम आइदर सॉलिड और लिक्विड, अ, करते हैं या गैस भी डिसॉल्व करते हैं, तो लिक्विड के तो हमने बहुत सारे एग्जाम्पल देख लिए, है ना, लेमनेड देख लिया, सोडा वाटर देख लिया, लेकिन क्या हमने कभी सॉलिड सॉल्यूशन और गैसियस सॉल्यूशन देखा है, राइट। तो यानी ये कौन से हो गए, सॉलिड सॉल्यूशन हमारा एलॉयज हो गया, एंड गैसियस सॉल्यूशन की बात करें जो हमारे चारों तरफ एयर एटमॉस्फेयर प्रेजेंट है। क्लियर। तो इसको देखते हैं अभी। In a solution there is homogeneity at the पार्टिकल लेवल, है ना। होमोजेनिटी किस पे डिपेंड करती है? पार्टिकल के लेवल पर। For example lemonade tested taste the same throughout, है ना। लेमोनेड यानी लेमन के जो पार्टिकल्स थे वो वाटर में मिक्स करने के बाद थ्रू आउट रहते हैं, यानी होमोजीनियस। उसकी होमोजेनिटी हमें कैसे पता चल रही है? उसके टेस्ट से। चाहे हम उसकी लेमनेड की आ, को ऊपर से अगर हम एक बार टेस्ट करते हैं तो भी वो हमें थोड़ा सोर, थोड़ा खट्टा सा टेस्ट आएगा। अगर हम उसको बॉटम से टेस्ट करते हैं, अगर स्पून से हम उसको बॉटम से निकाल के टेस्ट करें या सिप करें तो भी हमें जो है वो खट्टा टेस्ट ही आएगा। मीन्स हम उसकी किसी भी लेयर से, किसी भी कॉर्नर से हम लेमनेड को अगर हम टेस्ट करें, किसी ग्लास में अगर लेमनेड है तो हम उसका टेस्ट हमें उसका सेम थ्रू आउट रहेगा, एक जैसा टेस्ट आएगा। This shows that particles of sugar और salt are evenly distributed in the solution. यानी अगर हम लेमनेड में थोड़ा सा और टेस्ट इन्हांस करने के लिए शुगर भी डाल देते हैं, सॉल्ट भी डाल देते हैं, तो वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं उस सॉल्यूशन में और हम कह सकते हैं this mixture is a homogeneous. यानी हमने लेमनेड में क्या मिलाया है, वाटर में लेमन मिलाया, टेस्ट इन्हांस करने के लिए हमने शुगर भी मिला दिया, सॉल्ट भी मिला दिया, है तो सारे pure सब्सटेंसेस। और ये pure सब्सटेंसेस जब उस वाटर में जाके मिक्स हुए तो लेमनेड जो तैयार हुआ वो मिक्सचर ऑफ pure सब्सटेंसेस हो गया और सबने होमोजेनिटी शो करी। कैसे? बाय द टेस्ट, है ना, by the making of uniform composition. Clear? तो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन की I hope बिल्कुल क्लियर डेफिनेशन हो गई होगी, समझ आ गई होगी कि homogeneous mixture of two और more substances is called the solution, right. Next slide में आगे बढ़ते हैं, एक्टिविटी देखते हैं। यहाँ पर एक्टिविटी इसकी जो है सॉल्यूशन की यहाँ पे बताई गई है आपकी NCERT की बुक में। अगेन क्लास एक एक्टिविटी करते हैं जिसमें क्लास को A B C and D four groups में डिवाइड कर दिया, राइट। अब एक ग्रुप को क्या दिया, few crystals of copper sulphate, थोड़े से एक दो क्रिस्टल दे दिए कॉपर सल्फेट के ग्रुप ए को। बी को क्या दिया, one spatula of copper sulphate, यानी क्वांटिटी जो थी वो एक स्पून कर दी हमने। ग्रुप सी को हमने क्या दे दिया, चॉक पाउडर या फिर वीट फ्लावर दे दिया, आटा दे दिया। एंड डी, ग्रुप डी को हमने क्या दिया, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ मिल्क या फिर इंक की दे दी, राइट। क्या करा हमने, चार ग्रुप को लिया, एक को कॉपर सल्फेट टू थ्री क्रिस्टल दिया, एक को वन स्पैचुला दे दिया, सी को हमने दे दिया चॉक पाउडर या वीट फ्लावर, राइट, और डी को हमने दे दिया फ्यू ड्रॉप्स ऑफ मिल्क और इंक, राइट। अब देखते हैं क्या हुआ। और हर ग्रुप से ये कहा कि इसको जो है वाटर में मिक्स करो और ग्लास रॉड से स्टर करो। देन अब देखते हैं क्या ये डिफरेंट पार्टिकल्स जो हमने चारों ग्रुप को दिए हैं उनका कैसा मिक्सचर बनता है और क्या ये मिक्सचर में ये पार्टिकल्स विजिबल हैं।
राइट। तो देखते हैं, direct a beam of light from torch through beaker containing the mixture and observe from the front. अब चारों बीकर पे जो है एक टॉर्च से लाइट डाली गई है ना। अब हम इसको कैसे जज करेंगे, was the path of the beam of light visible, यानी जो बीकर में जब हमने टॉर्च की लाइट डालते हैं तो क्या लाइट जो है उससे पास होकर विजिबल होती है। जो भी हमारा मिक्सचर तैयार हो रहा है पानी में मिलाने के बाद जो मिक्सचर तैयार हो रहा है, क्या उससे बीम ऑफ लाइट पास हो रही है, विजिबल हो रही है। देखते हैं क्या हुआ हमारी इस एक्टिविटी में। फिर उसके बाद उसको मिलाने के बाद हमने फ्यू मिनट्स के लिए मिक्सचर को ऐसे ही छोड़ दिया and set up the filtration apparatus, उसको छोड़ दिया। दैट्स उसका हम देखते हैं क्या कंक्लूजन निकलता है। मिक्सचर स्टेबल रहता है या फिर वो पार्टिकल्स जो है थोड़े टाइम बाद जो है बॉटम में जाकर सेटल होना शुरू कर देते हैं, है ना। वही कॉपर सल्फेट था, उसके बाद क्या था, व्हीट फ्लावर था, इंक थी या फिर मिल्क पाउडर था, राइट, या मिल्क की ड्रॉप्स थी। फिल्टर द मिक्सचर, मिक्सचर को फिल्टर किया तो करने पे क्या कोई रेसिडुअल फिल्टर पेपर पे कुछ बचा, किस किस पार्टिकल का बचा, भाई चारों ग्रुप में से किसका रेसिड्यू बच रहा है। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने हैं, है ना। ग्रुप ए एंड बी को तो भाई सॉल्यूशन बन गया, क्यों, क्योंकि कॉपर सल्फेट चाहे कम अमाउंट में दिया हो चाहे ज़्यादा अमाउंट में दिया हो, उन्होंने जब वाटर में उसको मिक्स किया तो एक यूनिफॉर्म सोल्यूशन बन गया, right. C has got a suspension and group D has a colloidal solution. अब ये दो नए टर्म आए हैं, सस्पेंशन एंड कोलाइडियल सोल्यूशन, ये हम इस चैप्टर में अभी आगे डिस्कस करेंगे, राइट। सॉल्यूशन हमने देख लिया, दो का तो सॉल्यूशन बना, एक का क्या बना सस्पेंशन और दूसरे का क्या बना कोलाइडियल सॉल्यूशन, ठीक है। ये हम डिस्कस करेंगे इसी चैप्टर में लेटर ऑन। देन पहले देख लेते हैं एलॉयज के हमने बात की थी। एलॉयज क्या था हमारा, सॉलिड सॉल्यूशन, है ना। एलॉयज क्या था, सॉलिड सॉल्यूशन। तो एलॉयज की डेफिनेशन देखिए यहाँ पे क्या इसको डिफाइन किया गया है। Alloys are the mixture of two और मोर मेटल्स और a metal and a non metal and can not be separated into their component by physical method, है ना। एलॉयज क्या है, एलॉयज मिक्सचर है किस चीज़ों का, एक या एक से ज़्यादा मेटल्स या मेटल का या फिर नॉन मेटल्स का, और जिसे वही है वही हम फिजिकल मेथड्स के थ्रू, है ना, हाथ से या कैसे भी हम उसको सेपरेट नहीं कर सकते। एक या दो मेटल्स या नॉन मेटल्स का जो मिक्सचर है एलॉय, हम उसको अलग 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 नहीं कर सकते, right. But still an alloy is considered is a mixture because it shows the properties of its constituent and can have variable composition. लेकिन एलॉय जो है ये एक मिक्सचर होता है, क्यों? क्योंकि जो ये जिन कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलकर बना होता है उनकी प्रॉपर्टीज को शो करता है और डिफरेंट वेरिएबल कॉम्पोजिशन का इसका कॉम्पोजिशन जो होता है वो वेरिएशन शो करता है, राइट। कैसे देख लेते हैं, ब्रास।
ब्रास यानी जो हमारा पीतल होता है, ये किन दो चीज़ों का मिक्सचर होता है? Thirty percent of zinc and seventy percent of copper. यानी एलॉयज जो हो गया, क्या हो गया ये हमारा, हम इसको कह सकते हैं ये हमारा सॉलिड सोल्यूशन हो गया, सॉलिड मिक्सचर हो गया। किन दो चीज़ों का? Zinc and seventy percent copper. ये आपके वन मार्क के क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि ब्रास जो है किन दो चीज़ों का मिक्सचर है, thirty percent zinc and seventy percent of copper, right. ये हमने पढ़ा था, जिंक है, कॉपर है, ये हमारे मेटल्स हैं। कौन से दो मेटल्स का मिक्सचर है? जिंक एंड कॉपर का, राइट। तो एलॉयज क्या हो गया? दो या दो से ज़्यादा मेटल्स एंड नॉन मेटल्स का मिक्सचर होता है और जितने भी ये कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलकर बना होता है उनकी अपनी प्रॉपर्टीज होती है, जिसकी वजह से इसका कॉम्पोजिशन वेरिएबल, वेरिएबिलिटी शो करता है, वेरिएशन होता है, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल है ब्रास। क्लियर? तो यहाँ पर हमने देख लिया सॉलिड सॉल्यूशन, सॉलिड मिक्सचर की बात कर ली और इसमें हमने देखा एलॉयज क्या होते हैं। Then we will talk about solute and solvent. Solute and solvent हमने प्रीवियस क्लास में भी बेसिक कॉन्सेप्ट इसका देखा होगा। देख लेते हैं भाई सॉल्यूशन में सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट की बात कहाँ से आई। A solution has a solvent and solute as it components. भाई कोई सॉल्यूशन किसी भी चीज़ से कैसे बन रहा है? जब उसमें कोई चीज़ मिक्स की गई है, है ना। जैसे हमने देखा, अगर हमने वाटर में क्या करा, शुगर ऐड कर दी, तो शुगर यहाँ पे हमारा क्या हो गया, सॉल्यूट, है ना। वाटर जिसमें हम मिक्स कर रहे हैं वो हमारा क्या हो गया, सॉल्वेंट, है ना। तो सॉल्यूशन क्या होता है, उसके पास दो पार्ट होते हैं उसके, सॉल्वेंट एंड अ सॉल्यूट। कैसे तैयार हो रहा है भाई, सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट के मिलने से। The component of the solution that dissolve the other component in it is called solvent. यही मैंने बताया, वो पार्ट जो किसी चीज़ को अपने अंदर डिसॉल्व कर रहा है, जिस कंपोनेंट को वो डिसॉल्व कर रहा है उसको क्या कहते हैं, सॉल्वेंट कहते हैं। जिससे जैसे कि हमारा एग्जांपल वाटर, और वो लार्ज अमाउंट में लिया जाता है, ठीक है, क्योंकि वो अपने अंदर किसी कंपोनेंट को डिसॉल्व कर रहा है। The component of the solution that is dissolve in the solvent, और वो component of the solution, solution का वो पार्ट जो हम डिसॉल्व कर रहे हैं, मिक्स कर रहे हैं, चाहे वो छोटी सी जरा सी लेसर क्वांटिटी में ही क्यों ना हो, उसे हम टर्म दे देते हैं सॉल्यूट, राइट। अब यहाँ पे देख लीजिए इस डायग्राम में सॉल्यूट हमारा क्या है, सॉल्ट है ना, सॉल्वेंट हो गया हमारा वाटर, दोनों को हमने मिक्स करा तो what is get ready, that is solution. यहाँ पे हमारा ये क्या तैयार हो रहा है, सॉल्यूशन, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्पल हमें सॉल्यूट और सॉल्वेंट के मिल जाएँगे, चाहे हम शुगर का बनाएँ चाहे सॉल्ट का बनाएँ, राइट। तो ये वाले हमारे एग्जाम्पल हो गए सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट को हमने यहाँ पे देख लिया किसको कहते हैं, और सॉल्यूशन का ही ये पार्ट होते हैं, राइट। यहाँ पर एग्जाम्पल देख लेते हैं, बहुत सारे सॉल्यूशंस के आपके NCERT की ही बुक में दिए हुए हैं। फर्स्ट देख लीजिए, a solution of sugar in water is a liquid in liquid solution, यानी जो अगर शुगर को वाटर में मिक्स करते हैं तो किस चीज़ का सॉल्यूशन हो गया? सॉलिड इन लिक्विड, यानी सॉलिड को हम लिक्विड में मिला रहे हैं। भाई शुगर हमारी हो गई सॉलिड और लिक्विड क्या हो गया हमारा यहाँ पे? Water, right. In this solution sugar is a solute and water is a solvent, right. Second example देख लीजिए, और solution of iodine in alcohol is known as tincture of iodine. It's very important, पूछा जा सकता है टिंचर ऑफ आयोडीन क्या होता है, mean solution of iodine in alcohol. तो यहाँ पे आयोडीन जो सॉलिड पार्ट है हमारा वो हो गया सॉल्यूट और लिक्विड हो गया हमारा एल्कोहल, जिसको हमने कहा सॉल्वेंट, और दोनों ने मिलके क्या बना दिया? Tincture of iodine, right. Third example है aerated drinks like soda water, Pepsi, Limca जिसकी हम बात करते हैं, are gas in liquid solution, यानी इन सब में क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड प्लस हमें पता है आर्टिफिशियल स्वीटनर्स मिक्स होते हैं, राइट। इनमें क्या होता है हमारा? Carbon dioxide plus artificial sweetener, जो बहुत हार्मफुल होता है हमारी हेल्थ के लिए, है ना। This contain carbon dioxide is a gas solute, यहाँ पे गैस जो है यानी वो हमारी क्या हो गई? सॉल्यूट, है ना, और हमारा वाटर क्या हो गया यहाँ पे? सॉल्वेंट। तो जो हमारा एक एग्जाम्पल हो गया गैस इन लिक्विड, वो हो गया aerated drink, clear. Then next देख लेते हैं भाई सबसे important air. Air is also a mixture of gas in gas, है ना। ये कैसा हो गया? गैसियस मिक्सचर है, मीन्स गैस टू गैस। कैसे? अब भाई देख लेते हैं इसको भी, है ना। This is a mixture of homogeneous mixture, air is a homogeneous mixture of number of gases. बहुत सारी गैसेस हमें पता है एटमॉस्फेयर में हमारे चारों तरफ प्रेजेंट हैं, नाइट्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन है एंड ऑल्सो वाटर वेपर, है ना। ये सारी चीज़ों का मिक्सचर है एयर, जिसमें गैस किसमें मिक्स है भाई? एयर में। एयर भी क्या है हमारी? गैस है चारों तरफ। The oxygen and nitrogen, the other gases are present in very small quantities, यानी एयर जो है वो होमोजीनियस मिक्सचर है नंबर ऑफ गैसेस का, राइट। तो ये भी ये हो गया आपका गैस टू गैस, है ना। एरेटेड ड्रिंक हो गई हमारी, गैसेस इन लिक्विड, एंड हमारा आयोडीन इन अल्कोहल, शुगर और सॉल्ट इन वाटर, ये हो गया हमारा सॉलिड इन लिक्विड का एग्जाम्पल। सो हेयर हमने इस वीडियो में पढ़ा था कौन कौन सी चीज़ें। सबसे पहले हमने क्या डिस्कस किया था इसमें, भाई pure सब्सटेंसेस क्या होते हैं, हमारी ओपिनियन में प्योरिटी क्या है और केमिस्ट की ओपिनियन में प्योरिटी क्या है। देन हमने टाइप्स ऑफ सब्सटेंसेस देखे थे on the basis of purity and impurity. Pure substance को एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स में क्वालिफाई क्लासिफाइड किया, इम्प्योर सब्सटेंस को हमने होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस मिक्सचर में डिवाइड किया। एलिमेंट्स कौन कौन से थे? Metals, non metals, metalloids and noble gases. Then हमने मिक्सचर देखा, मिक्सचर क्या था? Mixture of, it is constituted by more than one kind of pure form of matter, है ना। Pure फॉर्म ऑफ मैटर से मिलके जो मिक्सचर बने होते हैं वो जो बना होता है उसको हम क्या कहते हैं? मिक्सचर। यानी जैसे सोडियम क्लोराइड है, शुगर है, but soft drink and soil is not a pure substance. Then हमने टाइप्स ऑफ मिक्सचर में होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस मिक्सचर देखा था।
देन बात करी हमने सोल्यूशन की। सोल्यूशन भी क्या था? Homogeneous mixture of two or more substances, जिसके हमने एग्जाम्पल यहाँ पे देखे थे कौन कौन से एलॉयज का, गैसियस सोल्यूशन जिसमें एयर हमने देखा, क्लियर। देन हमने बहुत सारे इसके एग्जाम्पल देखे कौन कौन से सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट हमने पढ़ा। देन हमने देखा लिक्विड, सॉलिड इन लिक्विड का एग्जाम्पल है ना, gas in liquid and then gas in gas का सॉल्यूशन, क्लियर। तो आई होप यहाँ तक आपको ये सारे टर्म चैप्टर 2 के जो बिगिन, बिगिन किया है आज हमने इस वीडियो में, ये क्लियर हो गया हो गया। If you like my video please like, share and subscribe.